नंबर है और वो सरकार बनाने का दावा कर रही है अधिक ठीक है नंबर है एंडिये के पास लेकिन हम लोग तो यह चाहेंगे कि जो सरकार बने वो बिहार को लेकर के जादा विशेश ध्यान दे बिहार को विशेश राच का दर्जा दे और दूसरी महत्पूल बात जो हम लोगों ने बिहार सरकार ने जब महागरबंदन की सरकार 17 महीने थी बिहार में तो हम लोगों ने जाती अधारित गिन्दा करा के उसके बाद 75% आरक्षिन की सीमा को बढ़ाया था फिर हम भी लोगों के कैबिने प्रपोजल एक गर्मेंट ऑफ इंडिया में भीजा गया था कि इस 75% के आरक्षिन को शड्यूल 9 में डाला जाए तो हम तो चाहेंगे कि उसको जो सरकार आए वो शड्यूल 9 में उस आरक्षिन को डाले और हम चाहेंगे कि देश भर में जाती अधारित गंदा जो है वो कराई जाए आप दो चीश को लेकर नितिश कुमार के साथ थे एक जाती जन गंदा और साथ में पिहार को कि आपको लगता है कि नितिश कुमार जब सरकार में शामिल होंगे तो इससे बात को रखेंगे कि हम लोगों की पुरानी मांग रही है जिसका समर्था नितिश कुमार जी ने भी किया है और एक अच्छा मौका है उनको किंग मेकर की रूप में अगर है तो कम से कम इतना तो होना चाहिए कि बिहार को विश्चेश राज का दर्जा दिलवाएं और पूरे देश में जाती जन्गन्ना करवाएं और जो बिहार का अरक्षिन बढ़ाया गया बचहतर परसेंट उसको शडिल नौ में डालने एक गोर्डर ऑपोर्ट्यूटी है और इस बार देखा गया पहली बार द्रण द्रमोधी जी खतम हो चुका है उंका मैजिक खतम हो चुका है वह बहुमच से काफी दूर है अब उनको जो है बिराशार कि सतना कटने ही है यहाप देखेएंगा पिछले बार के मकाबले जो हैं इंडिए 49 लेके गई थी इस बार केवल 30 लेके गई हैं बहतर हमेशा हम लोग उमीद रखते हैं कि जो परफॉमेंस गया है बहतर इस से परफॉमेंस हम लोग आई पर यह लेकिन हम लोगों ने कोई भी कैम्पेरिंग में कोई कमी हम लोगों ने छोड़ी नहीं और पूरे देजभन में हमने कहा था इस बार की भाई चौकाने वाला जो रिजल्ट है हुआ है और आप देखेंगा देजभन में ऐसा माहौल बना कि दरंदर मौदी जी की गाड़ी जो चार सो पार की बात कर रहे थे वो दो सुचालीस से पहले उतर अटक गई